नमस्कार, आप देख रहे हैं वी Time News. बढ़ते हैं छत्तीसगढ़ की खबरों की ओर।
जिले के दरभा विकासखंड में वेक्टर जनित रोग नियंत्रण के लिए ग्रामीणों का स्वास्थ्य जांच, फॉगिंग मशीन से दवाई छिड़काव और मच्छरदानी वितरण किया जा रहा है। कलेक्टर चंदन कुमार के द्वारा शुक्रवार को डेंगू, मलेरिया प्रभावित दरभा विकासखंड के चंद्रगिरी के बेलापारा और करका दौरा कर दवाई छिड़काव और मच्छरदानी वितरण व उपयोग करवाने निर्देश दिए थे। जिला प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग द्वारा वेक्टर जनित रोग नियंत्रण के तहत जिले में मलेरिया, डेंगू, जेई की रोकथाम के लिए निरंतर प्रयास किया जा रहा है। मुख्य चिकित्सा और स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर आर के चतुर्वेदी ने बताया कि मच्छर द्वारा इंसानों को मलेरिया संक्रमित किया जाता है, जिसका चक्र तोड़ने के लिए विभाग के द्वारा मच्छर प्रजनन के स्थानों और वयस्क मच्छरों को नष्ट करने के लिए प्रत्येक वर्ष मार्च, जून और जुलाई में छिड़काव किया जाता है। इसमें पानी का जमाव व ठहरने का स्थान को जन सहयोग से समतल करते हुए जल निकासी की सलाह दी जाती है। ठहरे हुए पानी में जला तेल, मिट्टी का तेल और टेमफॉस का छिड़काव भी किया जा सकता है। इसके अलावा घरों में निस्तारी के लिए रखे हुए पानी को ढक कर रखने की सलाह दी जाती है और प्रत्येक सप्ताह में एक बार रखे पानी के कंटेनर, बर्तन, टूटे फूटे बर्तन, टायर, कूलर की सफाई की सलाह दी जाती है और समय समय पर स्वास्थ्य कार्यकर्ता और मितानिनों के माध्यम से सोर्स डिटेक्शन का कार्य भी किया जा रहा है। मच्छर नियंत्रण के साथ साथ लोगों को मच्छरदानी का उपयोग सोते समय अवश्य करने की समझाइश दी जाती है। मच्छर के प्रजनन के स्रोतों और मच्छर को नष्ट करने के लिए बस्तर जिले में अल्फा साइफर मैथिन का छिड़काव प्रत्येक वर्ष चिन्हांकित क्षेत्रों में किया जा रहा है। वेक्टर जनित रोग नियंत्रण के तहत मलेरिया से मुक्त करने हेतु विशेष अभियान के तहत बस्तर जिले में छह चरणों में मलेरिया मुक्त बस्तर और मलेरिया मुक्त छत्तीसगढ़ अभियान किया गया है। इस वर्ष 2022 में संवेदनशील क्षेत्र और दो एपीआई से अधिक मात्र 317 ग्रामों में प्रथम चक्र का छिड़काव किया जा रहा है। दरभा विकासखंड के उप स्वास्थ्य केंद्र चंद्रगिरी में 3019 मच्छरदानी वितरण और उप स्वास्थ्य केंद्र करका में 2011 मच्छरदानी वितरण किया जा रहा है।